गाइस जिसा कि Xiaomi बहुत ज़ल अपनी flagship series Mi 10 को officially launch करने वाले हैं जिसे Xiaomi ने officially tease करना भी शुरू कर दिया है Mi 10 Pro का live image आप काफी time पहले देख चुके हैं और इस smartphones के काफी सारे specs already confirm हो चुके हैं गाइस Xiaomi से smartphone series में first time use करने वाला है LPDDR5 Micron RAM जो की 50% ज़्यादा faster है previous RAM वर्जन से इसके अलवा Xiaomi Mi 10 smartphones के साथ में UFS 3.0 का storage feature भी implement करने वाले हैं जिससे read and write की जो memory वह पहले से काफी ज़्यादा faster देखने को मिलेगी गई जैसा कि आपको already पता है कि Mi 10 series के साथ में आपको Qualcomm Snapdragon 865 का flagship chipset देखने को मिलेगा तो performance no doubt top class की देखने को मिलेगी बट साथी साथ 108 megapixel camera sensor भी यहाँ पर मिलने वाला है जो कि इस device का एक और सबसे बड़ा highlight है और इस camera को tease करते हुए Xiaomi ने एक image भी वाइबो पर post किया है जहाँ पर आप इस device का ultra zoom features देख सकते हैं जबरदस्ट details आप यहाँ पर देख सकते हैं तो definitely इस camera sensor के साथ में Xiaomi DxO Mark में top position पर आने का प्लान कर चुका है जैसे कि यह smartphone एक curved super AMOLED display के साथ में आने वाला है टॉप left corner में यह smartphone एक single punch hole cutout के साथ में आएगा और यह जो display होगा यह 90Hz के refresh rate को भी support करेगा Xiaomi Mi 10 और Mi 10 Pro China के e-commerce website पर भी listed हो चुके हैं जहाँ पर इन device के storage variant भी confirm हो जाते हैं इसके अलबा ल्यू वाइबिंग ने खुद से officially confirm किया है कि इस बार Mi 10 सीरीज के साथ में आपको 6GB RAM variant देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि यह device LPDDR5 RAM के साथ में आएगा तो जो starting variant होगा वो 8GB, 120, 8GB रहने वाला है और इसके साथ 12GB और 16GB, 256 और 512GB के storage options भी मिलने वाले हैं According to Xiaomi Mi 10 series पहली इसी smartphone series होगी जहां आपको LPDDR5 RAM देखने को मिलने वाली है तो definitely यह smartphone Samsung S20 से पहले ही launch होगी जहां पर आपको Samsung की तरप से LPDDR5 RAM देखने को मिलेगा जैसे कि मैंने लास वीडियो में बताया था आने वाले एक से दो दिन में officially confirmation भी देखने को मिल जाएगा तो February 10 तक यह device officially चाइना में launch हो सकते हैं सनेपडरेगन 865 चिपसेट सूपर एमिलेट कर्व सिंगल पंच होल डिस्पले 108 मेगापिक्सल पावरफुल कैमरा यूएफस 3.0 16 GB पावरफुल रैम फीचर्स को देखते हुए MI10 सीरीज काफी पावरफुल रहने वाली है आपके अकोडिंग MI10 सीरीज में सबसे बैस फीचर कौन सा है नीचे कॉमेंट्स में आप मुझे बता सकते हैं तो फिलाल के लिए यही था MI10 सीरीज को लेकर वीडियो कर पसंद आये तो वीडियो को लाइक कर देना और अपडेट्स के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं मिलता हूँ आपसे अपने नेक्स वीडियो में